युद्ध स्तर पर तैयारी करके हम लोग सभी चौपालों में जाना, सभी सम्मेलनों को पूर्ण कर लेना, इस प्रकार की तैयारी हम लोगों की चल रही थी। लेकिन अचानक जब ये निर्णय आया तो हम लोग स्वीकार नहीं कर पा रहे थे कि क्या हुआ है कि उस सीट पर अभी उपचुनाव की घोषणा नहीं हुई। तो जानकारी करने पर पता चला कि उत्तर प्रदेश के निर्वाचन आयोग ने यहाँ से लिख करके ये प्रेषित किया था कि इस सीट पर एक इलेक्शन याचिका है जो पेंडिंग चल रही है।
तो जनता का रिएक्शन क्या था? आपके पास भी तमाम फोन आए होंगे, क्या रिएक्शन रहा जब आप लोग प्रचार में कर रहे थे और लोगों के फोन आने शुरू हुए?
हम लोग एक चौपाल में ही थे और जैसे ही कार्यक्रम आया कि 13 नवंबर और 20 नवंबर को चुनाव होना है, 13 नवंबर को चुनाव होने हैं, और हम लोगों के व्हाट्सएप पर भी मैसेज आने लगे कि चुनाव है। लेकिन धीरे धीरे जब ये हो गया कि मिल्कीपुर क्यों नहीं हो रहा है और टीवी पर सारी चीजें फ्लैश होने लगी, बहुत प्रश्न हम लोगों को आश्चर्य भरी निगाहों से लोग करने लगे कि आखिर मिल्कीपुर का चुनाव यहाँ पर क्यों चुनाव नहीं हो रहा है।
मिल्कीपुर उपचुनाव की तैयारी चल रही थी, Samajwadi Party हो, भारतीय जनता पार्टी हो या अन्य पार्टियां पूरी तैयारी में जुटी थी, लेकिन निर्वाचन आयोग की प्रेस हुई तो उसके बाद ये क्लियर हुआ कि मिल्कीपुर चुनाव को होल्ड पर डाल दिया जा रहा है और बाकी 9 सीटों पर चुनाव होंगे। हमारे साथ हैं भारतीय जनता पार्टी के पूर्व जिलाध्यक्ष अवधेश पांडे बादल जी। ये हुआ क्या था, ये पूरी कहानी क्या है?
हम सभी लोग भी मिल्कीपुर के चुनाव में लगे हुए थे। आज जब घोषणा हुई और ये पता चला कि मिल्कीपुर की विधानसभा की उपचुनाव उपचुनाव में ये सीटें रिक्त की जा रही हैं, तो हम लोग ने भी इसकी जानकारी करना प्रारंभ किया। 2022 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी से बाबा गोरखनाथ जी प्रत्याशी थे और Samajwadi Party से इस समय फैजाबाद के सांसद श्री अवधेश प्रसाद जी प्रत्याशी थे। 2022 में अवधेश प्रसाद जी के नामांकन में जो अभिलेख लगे थे, जो शपथ पत्र लगा था, उसमें जो नोटरी हस्ताक्षर हुए थे उसको चुनौती देते हुए बाबा गोरखनाथ जी ने लखनऊ हाई कोर्ट में एक याचिका प्रस्तुत की थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि अवधेश प्रसाद जी के जो शपथ पत्र पर नोटरी हुई है, उस समय जिन नोटरी अधिवक्ता ने उस नोटरी को प्रमाणित किया है, उसका प्रमाणीकरण किया है, अपने हस्ताक्षर किए हैं, मोहर लगाई है, उस समय उस तिथि में उनके लाइसेंस का नवीनीकरण ही नहीं है, इसलिए उनके इस नामांकन को निरस्त करते हुए बाबा गोरखनाथ ने स्वयं को विनर के रूप में घोषित करने की याचिका लखनऊ हाई कोर्ट में की थी। और इस पर विचार चल रहा था, वो रिट पेंडिंग थी। और इसके बाद आज जब सूचना आई कि उस सीट पर अभी उपचुनाव की घोषणा नहीं हुई, तो जानकारी करने पर पता चला कि उत्तर प्रदेश के निर्वाचन आयोग ने यहाँ से लिख करके ये प्रेषित किया था कि इस सीट पर एक इलेक्शन याचिका है जो पेंडिंग चल रही है, और केंद्रीय निर्वाचन आयोग ने अपने विधिक परामर्श के उपरांत इस सीट को रिक्त रखने का फैसला किया है। और तब से लोग लोगों को आश्चर्य है कि क्या क्या, क्या हो गया। हम लोग तो मिल्कीपुर में थे, ग्राम चौपाल के कार्यक्रम में थे, हरनटीनगंज में थे। आज जेपीएस राठौर जी सहकारिता मंत्री आए थे, वो सहकारिता का सम्मेलन कर रहे थे। हम लोग तो पूरी चुनाव में तैयारी से लगे हुए थे, लेकिन आज ये जो एक घुमाव आ गया, एक जो टर्निंग पॉइंट आ गया, इसको लेकर के हम सब लोग भी अभी प्रतीक्षा कर रहे हैं कि देखिए आगे क्या होता है।
अच्छा, ये बताइए कि जिस तरह से पूरी तैयारी में जुटे थे, मुख्यमंत्री तक सभाएं कर चुके थे, उसके बाद जब अचानक ये सूचना मिली तो फिर किस तरह का रिएक्शन रहा पहले भारतीय जनता पार्टी का?
हम लोगों ने तो आज के शेड्यूल को फिक्स करते समय जब ये सुबह पता लगा कि आज साढ़े तीन बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस होने वाली है निर्वाचन आयोग की, तो हम लोगों ने साढ़े तीन से पहले ही आज के सारे कार्यक्रम समायोजित कर लिए थे और एक युद्ध स्तर पर तैयारी करके हम लोग सभी चौपालों में जाना, सभी सम्मेलनों को पूर्ण कर लेना, इस प्रकार की तैयारी हम लोगों की चल रही थी। लेकिन अचानक जब ये निर्णय आया तो हम लोग स्वीकार नहीं कर पा रहे थे कि क्या हुआ है, परंतु जब धीरे धीरे चीजें क्लियर हुई कि क्यों ऐसा हुआ, तब भी हम लोग अभी प्रयास में हैं कि जो विधिक जटिलताएं हैं उसको दूर करते हुए हो सकता है कि इस चुनाव में मिलके जो तिथियां घोषित हुई हैं, जो शेड्यूल घोषित हुए हैं, हो सकता है इसमें मिल्कीपुर का उपचुनाव सम्मिलित हो जाए। पूरी पार्टी तैयार है, बूथ का प्रबंधन से लेकर के वातावरण के निर्माण में भी भारतीय जनता पार्टी अव्वल है और भारतीय जनता पार्टी निश्चित इस उपचुनाव को जीत करके एक बहुत बड़ा संदेश देने वाली है और जल्दी ही चुनाव घोषित होंगे और भारतीय जनता पार्टी पुनः पूरी मुस्तैदी के साथ चुनाव में जाएगी।
ये बताइए, ये अभी कोई संभावना इस तरह की है कि जो चुनाव होने वाले हैं उपचुनाव, उसमें मिल्कीपुर भी शामिल हो जाए, इस पर भी कोई कानूनी राय ली जा रही है?
अब जो याचिकाकर्ता थे बाबा गोरखनाथ, उन्हें लखनऊ बुलाया गया है, उनके अधिवक्ताओं से परामर्श होगा और पार्टी भी अपने जो विधिक सेल के एक्सपर्ट लोग हैं उनसे परामर्श करेगी। और इसके उपरांत क्या हो सकता है, मुझे लगता है कि ये सारा निर्णय केंद्रीय निर्वाचन आयोग को करना है, तो अभी कल्पना में कोई बात नहीं कही जा सकती, परंतु हम सब लोग तत्पर हैं कि किसी भी तरह मिल्कीपुर का उपचुनाव शीघ्र हो जाए, जिससे हम सबका जो अभी परिश्रम हुआ है, जो वातावरण का निर्माण हुआ है, इसके साथ ही चुनाव हम लोग करा सकें।
अगर गोरखनाथ बाबा जी को बुलाया गया है लखनऊ जो है और अधिवक्ताओं से भी बात की जा रही है, यानी लीगल राय ली जा रही है इस बारे में।
बिल्कुल पार्टी जो है अब विधिक परामर्श कर रही है और इसमें कैसे क्या हो सकता है उसके लिए पार्टी के उच्चस्थ जो लोग हैं, हमारे क्षेत्रीय अध्यक्ष हैं, माननीय प्रदेश अध्यक्ष हैं, वो सब लगातार जानकारी ले रहे हैं और जैसे ही इस मामले में किसी भी प्रकार का कोई अपडेट आएगा हम आपसे शेयर करेंगे और निश्चित हम लोग सब लोग।
एक आखिरी सवाल, जब इस तरह की सूचना आई कि मिल्कीपुर का चुनाव अब टल गया है तो जनता का रिएक्शन क्या था? आपके पास भी तमाम फोन आए होंगे, क्या रिएक्शन रहा जब आप लोग प्रचार में कर रहे थे और लोगों के फोन आने शुरू हुए?
हम लोग एक चौपाल में ही थे और जैसे ही कार्यक्रम आया कि 13 नवंबर और 20 नवंबर को चुनाव होना है, 13 नवंबर को चुनाव होने हैं, हम लोगों के व्हाट्सएप पर भी मैसेज आने लगे कि चुनाव है। लेकिन धीरे धीरे जब ये हो गया कि मिल्कीपुर क्यों नहीं हो रहा है और टीवी पर सारी चीजें फ्लैश होने लगी, बहुत प्रश्न हम लोगों को आश्चर्य भरी निगाहों से लोग करने लगे कि आखिर मिल्कीपुर का चुनाव यहाँ पर क्यों चुनाव नहीं हो रहा है। तो धीरे धीरे अनेक फोन की घंटियां बजने लगी। आप सब लोगों के अनेक लोगों के माध्यम से हम सब लोगों ने भी जानकारी इकट्ठा करना शुरू किया और धीरे धीरे फिर चीजें क्लियर हुई कि ये इलेक्शन की रिट पेंडेंसी के नाते यहाँ पर सीट रिक्त हुई है, तो हम लोगों को भी इस मामले में जानकारी हुई।
जनता की प्रतिक्रिया क्या है?
जनता भी चाहती है कि चुनाव शीघ्र हो जाए, क्योंकि जनता को भी अपना प्रतिनिधि चुनना है और वहां पर आज की डेट में कोई प्रतिनिधि नहीं है। पहले जो प्रतिनिधि थे उन्होंने भी लोगों को छलने का काम किया और जो इस प्रकार का एक नैरेटिव खड़ा करके अयोध्या का अपमान करने का काम लोग लगातार कर रहे हैं, तो जनता भी बदला लेने के मूड में है।
इसमें इसमें भी तो एलिगेशन लग रहे हैं, तमाम लोग कह रहे हैं कि भाजपा ने जबरदस्ती चुनाव टलवा दिया है।
नहीं नहीं, भारतीय जनता पार्टी तो 9 सीट पर चुनाव में जा रही है और ये तो हमारे लिए मौका है कि अयोध्या का के अपमान का बदला हम शीघ्र कैसे ले सके, ये तड़प है भारतीय जनता पार्टी के अंदर। तो हम लोग तो शीघ्र मिल्कीपुर चुनाव जीत करके जो वास्तविकता है यहाँ धरातल की, उसके माध्यम से पूरे देश को संदेश देना चाहते हैं कि अयोध्या प्रभु श्री राम की है और अयोध्या भाजपा की है। ये संदेश हम लोग देना चाहते हैं। हम लोग तो तत्पर है कि जल्दी से जल्दी चुनाव हो जाए।
यानी अभी संभावनाएं क्षीण नहीं हुई हैं कि भी हो सकता है कि मामला निपट जाए और फिर से जो तेरह तारीख को इलेक्शन होने वाले हैं उससे उस तब तक ये इसमें मिल्कीपुर शामिल कर लिया जाए।
बिल्कुल हो सकता है। जैसा हमने कहा कि सारा निर्णय केंद्रीय निर्वाचन आयोग को करना है और माननीय उच्च न्यायालय के अधीनस्थ निर्णय है, तो अगर शीघ्र निर्णय हो जाता है तो मुझे तो वैसे बहुत डिटेल जानकारी नहीं है, लेकिन लोगों की राय आ रही है कि अगले चरण में शामिल भी हो सकता है, लेकिन ये केंद्रीय जो अपना Election Commission है, जो हाई कोर्ट है, इसके निर्णय के अधीन सारा विषय होगा।
मिल्कीपुर चुनाव टलने की ये थी पूरी कहानी और इस कहानी के पीछे अभी कहा जाए कि पटाक्षेप हो गई इस कहानी का तो बिल्कुल नहीं है। अभी संभावनाएं हैं और संभावनाओं का कभी अंत नहीं है, तो उम्मीद भी है।